हेलो एंड नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नैना यादव और आप मुझे देख रहे हैं टाइम्स नाउ Navbharat के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हम आपके लिए लेकर आते हैं वो खास इंफॉर्मेशन, वो खास जानकारियां जो आपको जानना जरूरी है। मेरे साथ में जो शख्स आपको नजर आ रहे हैं, ये कहा जाए ये बेहद खास हैं, ये घुमक्कड़ भी हैं, ये लेखक भी हैं और ये दुनिया को अपने नजरिए से कैद करते हैं। कार्तिकेय लाढ़ा हैं। और कार्तिकेय, मैं आपको कैसे इंट्रोड्यूस करूं? आप लेखक हैं, घुमक्कड़ हैं और आपकी एक किताब मेरे हाथ में है अनहर्ड। सबसे पहले तो मैं चाहूंगी इस अनहर्ड को बताइए, क्या है अनहर्ड?
तो अनहर्ड एक किताब ही नहीं, एक मूवमेंट है जो कि मैंने एक कहानी के माध्यम से लोगों को पहुंचाना चाह रहा हूँ।
हम्म।
ये एक फिक्शनल कहानी है, मेरी कहानी नहीं है।
हम्म।
तो ये कहानी आ, हर हर किसी की कहानी है, हर इंसान इसको पढ़ के कोई ना कोई तरीके से कनेक्ट कर पाएगा, क्योंकि ये कहानी लोगों को, लोगों के अंदर जाने की शक्ति, लोगों को समझने की शक्ति, अपने आप को, दूसरों को, और ये दुनिया क्या है, हम क्यों यहाँ आए हैं, ये एक कहानी के माध्यम से ये आंसर्स प्रोवाइड करता है, बहुत ही सिंपल और इजी वे में। तो ये एक अनहर्ड जो कॉइन किया है मैंने टर्म, वो हर्ड माइंडसेट जो होता है, भेड़ चाल जो हम समझते हैं हिंदी में, उससे कैसे हम निकले, उससे कैसे हम टूटे और कैसे हम अपने अंदर करेज फाइंड करें, लव फाइंड करें, विजडम फाइंड करें, स्ट्रेंथ फाइंड करें to break out of the herd mindset, create a new life, create something alternative and be able to do something different in life and follow our heart.
हम्म। hmm.
तो ये अनहर्ड है।
कार्तिकेय, ये आपकी पहली बुक है?
ये मेरी तीसरी किताब है।
तीसरी है।
या
इसके पहले मुझे लग रहा है ये ड्रीम बियॉन्ड शेडोज और एंड लाइफ अननोन, ये आपकी बुक्स है, राइट?
यस यस।
तो वो भी फिक्शन बेस्ड है या नॉन फिक्शन रही है?
तो वो जैसे आपने घुमक्कड़ शब्द का, वो मेरे घुमक्कड़े के समय की किताबें हैं। तो पहली किताब ड्रीम बियॉन्ड शैडोज, जब मैंने मैं अमेरिका में रहता था, उसको छोड़ के मैं साउथ अमेरिका गया, वहाँ पे बेस्ड है पहली किताब।
हम्म। हम्म।
तभी मेरा राइटिंग करियर शुरू हुआ।
हम्म।
तब मैं अमेज़न जंगलों में रहा, वहाँ के इंडिजिनस लोगों के साथ मिला, तो मेरी लाइफ काफ़ी चेंज हुई। तो ड्रीम बियॉन्ड शैडोज वहाँ से आती है। उसके बाद लाइफ अननोन इंडिया बेस्ड है।
और मुझे लगता है कार्तिकेय, ये, अ, लोग बड़ा सुनने में इंटरेस्टेड होंगे कि क्योंकि सभी घूमना चाहते हैं, मुझे लगता है चीजों को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, लेकिन उसके तरीके क्या हो, अपनी लाइफ के साथ, अपने ऑफिस के साथ, अपने वर्क के साथ उसको कैसे मैनेज करें, मुझे लगता है ये जो आज के युवा हैं वो जरूर सुनना चाहेंगे। लेकिन <laughs> मैं उस पर आऊं उसके पहले मुझे ये जरा बताइए कि अनहर्ड का कॉन्सेप्ट आपके मन में कैसे आया, आखिर ये किस तरह की स्टोरीज को समेटे हुए ये बुक है?
एक्चुअली अनहर्ड का कॉन्सेप्ट कोविड के समय आया, क्योंकि कोविड वर्ल्ड में हिट किया।
हम्म।
उस समय सब लॉकडाउन थे, बट मैं नहीं था। मैं एक्चुअली मैं घूम रहा था कोविड के समय, पूरे कोविड में भी मैं पूरे इंडिया में, आ, क्योंकि मैं एक काइंड ऑफ पद यात्रा पे था, तो मैं आ, अपने वॉक करके आ, गाड़ी से जो भी मेरे को साधन मिल रहे थे, मैं उस समय भी घूम रहा था इंडिया में।
कोविड में भी? हम्म।
तो उस समय मैंने लोगों की बहुत सफरिंग देखी, फियर देखा कि कैसे लोग डर गए थे, कैसे लोग दूर हो गए थे एक दूसरे से।
हम्म। हम्म।
तो और उस बहुत सारी चीज़ें हुई कोविड में, एक बहुत ही ग्लोबल चीज़ थी जो पूरी दुनिया में हर किसी को इफेक्ट करी कहीं ना कहीं पे, मानसिक स्तर पे काफ़ी समय में।
हम्म हम्म।
तो लोग काफ़ी लोगों ने सोचा भी कि ज़िंदगी किस लिए है, क्या है, क्यों है, क्योंकि एक फोर्स्ड रिट्रीट हो गई थी भगवान से, you know, कि आप बैठिए घर पे।
हम्म। तो ये जो स्टोरीज हैं ये उसी दौर के एक्सपीरियंसेस, लोगों की परेशानियाँ, उनकी स्टोरीज को समेटे हुए ये अनहर्ड है।
तो इन सम वेज यस, कहानियाँ उनकी नहीं है, पर जो ह्यूमन साइकोलॉजी है वो सेम है कि हर इंसान किस तरीके से सोचता है, क्या चाहता है ज़िंदगी में, क्या वो खुशी पाना चाहता है, वो सारी जो बेसिक्स रूट फाउंडेशंस हैं वो इमोशनल की तरीके जो मैं समझ पाया as a writer, as an observer, वो मैंने इसमें कहानी के समय उतारा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये कहानी मैंने सोची नहीं थी बिल्कुल भी, ये बस मेरे को चैनल हुई है पूरे कोविड के समय में, उसी समय में मैंने ये लिखा है ये कहानी पूरी।
हम्म। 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 अम, कार्तिकेय, वैसे पूछना नहीं चाहिए आपकी उम्र क्या होगी?
<laughs> उम्र पता नहीं। <laughs> मैं सोचना छोड़ चुका हूँ उम्र के बारे में।
नहीं, मैं इसीलिए पूछना चाह रही हूँ क्योंकि जैसा आपने बताया था कि आप, अ, भारत, दुनिया को अपने तरीके से आप घूम रहे हैं और भारत के कई हिस्सों में कार्तिकेय ने वॉक करते हुए यानी कि पदयात्रा करते हुए चीजों को एक्सप्लोर किया है।
या, मैंने पूरा साउथ चल के देखा हुआ है, मैंने ऑल पूरा thousand kilo over thousand kilometres Kanyakumari to Goa, I have seen almost all of Himalayas walk करके, ओवर टू इयर्स पीरियड।
वॉक करके आप घूमे thousand kilometre हो सीरियसली। और कितना लगभग कितना टाइम लगा होगा?
ये मैं मैं तीन चार सालों तक सिर्फ भटका ही हूँ, तो इट वाज अ लॉन्ग।
ओ, तो सबसे खास एक्सपीरियंस अपने इस पूरे दौर का आपको क्या लगा?
तो बेसिकली ये हम भटकना कहते हैं, घुमक्कड़ी कहते हैं, बट मेरे लिए ये सारे समय आ, साल एक खोज थी, खोज अपने अंदर की, बाहर की, आ, भगवान कह लो या अपने अंदर क्या हम क्यों आए हैं, क्या करने आया हूँ मैं, तो ये सारी एक खोज थी।
हम्म।
तो वही खोज चल रही थी जो अंदर थी वही बाहर दिख रहा था, तो इतना मैं घूम रहा था क्योंकि अंदर भी मैं घूम रहा था।
हम्म। हम्म।
तो यही like everything is a reflection, जो हमारे अंदर है वही हमारे बाहर होता है हमारे थ्रू।
हम्म, हम्म।
तो हमारे अंदर प्यार है तो बाहर भी प्यार होगा, अंदर नफरत हो तो बाहर भी नफरत होगी।
हम्म।
तो it's very simple, life is not that complicated.
तो इस पूरे आपको साउथ का सबसे खूबसूरत, आपको जो एकदम ऐसा लगता है कि अभी भी अगर आईज क्लोज करेंगे कार्तिकेय तो वही वाला एक्सपीरियंस उनकी आँखों के सामने फ्लश आउट होगा, आखिर कौन सा है वो, क्या सबसे बेस्ट लगा इस बीच?
बहुत सारी चीज़ें, बट केरल बहुत सुंदर है।
ओ।
केरल में मैंने केरल अकेला मैंने सिर्फ 600 किलोमीटर चला था, आ, तो केरल मैंने काफ़ी देखा हुआ है और केरल बहुत सुंदर है, हमारे पहाड़ बहुत सुंदर हैं, गोवा बहुत सुंदर है, गोवा में जहाँ मैं रहता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
भारत भारत तो बस एक प्राचीन मिस्टिकल देश है, और जब आप ऐसे रहते हो भारत में, मैं जंगलों में बहुत रहा हुआ हूँ, अब मैं सिविलाइजेशन में रह रहा हूँ सब इंसानों के साथ अच्छे से, बट जो मैं
हम्म। हम्म। <laughs> इंसानों के बीच में आकर कैसा लग रहा है फिर तो मुझे पूछना चाहिए कार्तिकेय, क्योंकि आप इंडिया में आपने बताया कि आप, आपने कई चीजों को एक्सप्लोर किया, फिर आप बाहर भी गए, पेरू को भी आपने एक्सप्लोर किया, उस पर आपने एक बाकायदा एक पूरी बुक भी लिखी अपने एक्सपीरियंसेस पर।
<laughs>
अमेज़न के जंगलों में आप रहे, उस एक्सपीरियंस को जरा प्लीज शेयर कीजिए।
तो ये सारे एक्सपीरियंसेस एक ही चीज़ के लिए थे कि कैसे सच की तरफ हम जाएं, कैसे मेरे अंदर का जो जो भी है, जो मुझे फील कराता है free, freedom, truth, love, all these places, उसकी तरफ जाने के रास्ते थे।
हम्म। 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 hmm, hmm. हम्म।
एंड इंसान, जो आपने पूछा, इंसान मुझे बहुत दिलचस्प लग-, लगते हैं टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि मुझे कभी कभार लगता है कि मेरा कॉन्शियसनेस एलियन का है और वो बस इंसान के शरीर में आया हुआ है इंसानों को देखने के लिए।
<laughs>
तो मैं सिर्फ हमेशा जब भी शहरों में भी आता हूँ, I just go to places, I sit and I watch people for three four hours, you know, क्योंकि इंसान बहुत इंटरेस्टिंग है, वो हर चीज़ को सिंपल को भी कॉम्प्लिकेटेड बना देते हैं एंड सिंप्लिसिटी को नहीं ले पाते हैं, जबकि लाइफ बहुत सिंपल है, इतना हमें कॉम्प्लिकेट नहीं करना चाहिए चीज़ों को।
हम्म। hmm. hmm. oh. हम्म।
रिलेशनशिप्स को कॉम्प्लिकेट कर देते हैं, सब कुछ कॉम्प्लिकेट कर देते हैं, खिचड़ी बना देते हैं, you know.
हम्म। आ, कार्तिकेय, आप उम्र तो बता नहीं रहे, लेकिन फिर भी मैं कहूँ कि अगर एक 30-35 साल का एक युवा इतनी गंभीर बातें कर रहा है, लाइफ को लेकर बातें कर रहा है, लाइफ की सिंप्लिसिटी को लेकर बातें कर रहा है, इतनी चीजों को एक्सप्लोर करते हुए, ये आप बचपन से ही इस तरह से घुमक्कड़ी या फिर इस तरह की चीजों में रहे, या फिर अत-, एक कोई ऐसा कुछ हुआ उसके बाद से एक नया, नया कार्तिकेय बना?
<laughs>
<laughs>
आ, बहुत सारी चीज़ें हुई। मेरी उम्र एक्चुअली उनतीस साल है, मैं इस साल तीस साल का हो रहा हूँ।
ओह अच्छा,
आ, कोई मेरी उम्र मानता नहीं है, आ, क्योंकि मैंने पहली किताब अपनी तेईस साल में लिख दी थी।
अमेजिंग।
एंड, uh, मैं यूएस सत्रह साल में अकेले चला गया था और मैं बड़ा भी बोर्डिंग स्कूल में हुआ था, तो मैं बहुत जल्दी बड़ा हो गया।
हम्म, हम्म।
मेरे को लाइफ की, uh, सच्चाइयाँ बहुत जल्दी पता चल गई, बहुत सारी चीज़ों से लेके, परिवार से लेके, सब कुछ लेके, बहुत सारी चीज़ें मैंने बहुत जल्दी देखी हैं ज़िंदगी में।
हम्म। हम्म, हम्म।
बट मेरे को ऐसा लगता है कि हम लाइफ में मेजरली इसलिए आए हैं कि हम आज में क्या कर सकते हैं। अगर मेरा आज में मैं किसी की सर्विस में आ सकता हूँ या यूज़फुल हो सकता हूँ, कैसे मैं यूज़फुल हो सकता हूँ। I think हम लाइफ को बहुत, अ, गलत नहीं कहूँगा बट बहुत कंफ्यूज वे में देखते हैं। लाइफ में ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें आगे क्या बनना है या आगे क्या करना है।
हम्म। हम्म।
मैं आज क्या कर सकता हूँ जो कि यूज़फुल है, जो कि मेरे पास किसी का कॉल है, उनकी तबीयत खराब है, मैं उनकी कैसे मदद कर सकता हूँ।
हम्म।
That is the need of the hour.
hmm.
तो every day is different, every day we are different, but what we can do is we can choose every day to be useful, to be in service and to love.
Great,
ये चॉइसेस हम जैसे अगर डेली बेसिस पे कर पाते हैं तो हमारी लाइफ हमेशा मीनिंगफुल रहेगी।
ग्रेट। कार्तिकेय, एक सबसे इम्पोर्टेंट बात, क्योंकि आप चीजों, आप दुनिया को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, आपने तीन-तीन किताबें लिखी, लेकिन लोगों के मन में एक ये सवाल जरूर होता है कि जो लेखक होते हैं या फिर जो पूरे इन सारी इसमें आ जाते हैं, लेखन में है, किताबें लिखते हैं, उसके लिए आपको एक अच्छा ह्यूज अमाउंट भी चाहिए होता है घूमने के लिए भी। ये चीजें कैसे मैनेज होती हैं, जरा ये बताइए। कई लोग हैं जो शायद आपकी इस पूरी इंस्पिरेशन को लेकर घुमक्कड़ी के लिए निकल आए या लेखक की तरफ आगे बढ़े?
इंडिया में अगर कोई इंसान सच में खोज करना चाहता है अपने अंदर की, आपको पैसों की ज़रूरत नहीं है, नहीं है।
हम्म। नहीं है। हम्म।
इंडिया ऐसा प्राचीन और इतना ऐसा देश है ना, आप बिना पैसों के भी यहाँ निकलोगे आपको गुरुद्वारा में खाना मिलेगा, आपको कुछ ना कुछ मिलेगा। मैंने पैसा देखा है, मैंने बिना पैसे के भी किया हुआ है।
हम्म।
तो मैं दो, दूसरी दोनों तरफ से लोगों को सच की सच बता सकता हूँ कि पैसे के साथ चीज़ें आसान हो जाती है, पैसा नहीं होता है चीज़ें कठिन हो जाती हैं, बट ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दोनों ही चीज़ें हमें ये देखना है कि आ, मैं पहले भी कह रहा था कि पैसा एक शक्ति है, वो शक्ति को हम कैसे अंत की तरह नहीं माध्यम की तरह इस्तेमाल करते हुए ज़िंदगी को कैसे अच्छा कर सकते हैं अपने लिए और दूसरों के लिए, वो पैसे की शक्ति है, वो हमें समझना आना चाहिए, वो हमें यूज करना आना चाहिए।
हम्म। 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 ग्रेट। यानी कि अगर पैसे नहीं भी हैं तो भी बहुत आसानी से आप दुनिया को एक्सप्लोर कर सकते हैं। एक लास्ट क्वेश्चन पूछूंगी कि आपने किताब लिखी दुनिया, अच्छा नहीं, अच्छा वो भी लाइफ के अलग-अलग एक्सपीरियंसेस होंगे।
आसानी से नहीं कर सकते हैं, हो सकता है आसान नहीं हो। एग्जैक्टली या
और फिर उसके बाद में अब आपने आजकल ओटीटी का प्लेटफॉर्म में सारी चीजें हैं, किताब लिखने के बाद घुमक्कड़ी के बाद में अगला क्या है कार्तिकेय के लिए?
अ, अभी अ, दो चीज़ें मेन हैं कि कैसे इसको एक मूवमेंट बनाया जाए।
हम्म।
अभी इसमें ऑलरेडी हज़ारों लोग जुड़ चुके हैं, कैसे लाखों लोगों को जोड़ा जाए अ, इसमें not as a part of something, just to get them this story, this message कि आप, आप चेंज कर सकते हैं अपनी लाइफ को, आप अपने आप को चेंज कर सकते हैं, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एंड सब पॉसिबल है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। hmm, हम्म।
तो वो बिलीफ लोगों तक पहुंचाना एंड उसके बाद इसको स्टोरी को और मतलब हो सकता है स्क्रीन्स पे लाएं, मूवीज पे लाएं।
हम्म। हम्म। ट्रू। हम्म।
तो यही एक आ, आ, मेरी प्रेरणा है कि स्टोरीज के माध्यम से कैसे ह्यूमैनिटी का कॉन्शियसनेस चेंज करें हम, कैसे उसको रेज करें कलेक्टिव तौर पे।
हम्म।
ये मैं अकेला नहीं कर सकता, ये हम सबको साथ में करना है।
ट्रू। बिल्कुल, और मुझे लगता है कि आपके जो एक्सपीरियंसेस हैं, जब ये लोग सुनेंगे, लोग पढ़ेंगे, उन तक पहुंचेंगे, तो वो भी अपने आप में एक इंस्पिरेशन होगी। क्योंकि कई लोग हैं जो आज के दौर में ऑफकोर्स वो निकलना चाहते हैं घुमक्कड़ी के लिए। मैं बार-बार घुमक्कड़ी बोल रही हूँ क्योंकि मुझे खुद को अच्छा लगता है, आ, लेकिन जॉब के साथ में कई चीजों के साथ में बहुत मुश्किल होता है, तो एक बार जरूर एक वो किक लेना पड़ेगा और उसके बाद में चीजों को ट्राई करना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया कार्तिकेय, और बहुत शुभकामनाएं आपकी इस अनहर्ड बुक के लिए।
Thank you, thank you so much, thank you so much,
Thank you so much. तो हमारी इस खास चर्चा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। टाइम्स नाउ नवभारत के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
thank you.